पर आप सबी के लिए संडे स्पेसल क्लास स्टार्ट हो चुका है आज के क्लास में कमपलीट हंडेड कुश्चन आप सब के लेकर आए हैं जो आपके ट्रपल सिक्जाम में आपको काफी हल्प करेंगे और जितने भी आप question को सही कर पाएं, उनके answer आज के test में आप लोग जरूर बताना कि आपने आज के hundred question में कितने answer सही किये हैं, ठीक है, तो इसका जबाब आप लोग comment box में जरूर देना last में, इस बात का आपको धिया रखना है, सभी लोग अपने answer last में जरूर बताना कि आप आपने आज कितना score achieve किया है, good evening to all, सभी लोग ready है test के लिए, ठीक है, अरुन मिस्रा, मुहमद अजीम, good evening, जिसान हुसैन, बविता कुमारी, अविने कुमार, बिलकुल सभी लोग तयार हैं, आज की test के लिए, शुरूराद करें, ओके, ठीक है, तो आज का test ही start किया जारा आप सभी के लिए, और ये test आपके लिए काफी valuable भी है, और helpful भी है, क्योंकि ये test में आपको पूरे के पूरे 100 question मिलने वाले हैं, जो की काफी ज्यादा आपको help करेंगे, काफी ज्यादा आपको experience होगा, अगर ये paper पूरा करते हैं तो आपको triple six exam देने में काफी आसानी हो जाएगी, ओके, तो चलो start करते हैं, फिर पहला question screen पे है, first question से ही आप लोग correct answer भेजने की कोशिस करना, कोई भी गलत question ना हो पाए, ठीक है, तो ये test में काफी सारे मैंने आपको test कराए हैं, उनमें से कुछ questions मैंने लिए हैं, कुछ अलग से question लिए हैं, गौरप सिंग, good evening, ठीक है, आप जल्दी join हो गए, क्योंकि पहला ये question screen पे भी आया है, तो अभी तक मैंने कई सारे class आपको कराए हैं, उनमें बहुत सारे question आपको करा चुके हैं, नंदन, राहुल लंदन, good evening, है ना, तो बहुत सारे question आपको करा चु ट्रपल छी को नजर में रखते हुए बनाया गया है, तो इस paper को completely आप पूरा complete करना, ठीक है, फिर बताना मुझे कि आपने कितने answer सही किया है, रितु गुप्ता, good evening, चलो बच्चों के answer भी आचुके हैं, पहले question का, और थोड़ा आप लोग जल्दी से answer देने की कोशिस कर करना, क्योंकि 100 question होने में time लगता है, तो आप लोग थोड़ा जल्दी answer करना, के class थोड़ा जल्दी करेंगे, बिल्कुल, पहले question का answer काफी बच्चों ने अपना भीज दिया यहां पर, तेरा internet का उपयोग आप कर सकते हैं, ठीक है, तो बिल्कुल आप सभी का सही जबाब आया option number D, इसका right answer होगा, very good, option number D, चलिए, पहला question सभी का सही गया, बहुत अच्छा, आप चलेंगे अगले question पर, और हर एक प्रशन आपके लिए यह जरूरी है, इस test का, ठीक है, और question number 50 के बाद में आपको काफी अच्छे question मिलेंगे, जो की banking से समन्दित होगे, और आपक के लिए काफी यह helpful होगा, test अगर आप यह पूरा complete देख लेते हैं, तो उमीद है कि आपके troubles exam हो, आपको काफी help मिल जाएगी, ओके, चलो, question number 2, bank किस पर ब्याज लेता है, आप से पूचा गया है, किस पर ब्याज लेता है, हर question को समझना, फिर answer करना, मेरे भाई, इसमें आ काफी बच्चों ने आप रांसर भेजा है, किरा, bank किस पर ब्याज लेता है, तो bank आप से किस पर ब्याज लेता है, रविंद्र कुमार, मुहमद अजीम, राम बरन, जीसान, राहूल, उमेश कुमार यादब, सपना, अरुन, मिस्रा, हिमेंद्र कुमाम ने आंसर भेज दिय लेंगे, तो उमेद है कि आंसर सही आजाएगा, और फिर भी गलत होता है, कोई दिक्कत नहीं आप उसको लिख लेना, कुशन नमबर थाड में पूछा गया है, निमन में कौन सा bank खाते का प्रकार नहीं है, इसमें से कौन सा bank खाते का प्रकार नहीं है, आप जल्दी से बत हैं, जो भी जान पहचान के लोग हैं, आप उन सभी को ये paper आप अभी share कर दो, ताकि और भी बच्चे live session में जुड़ सकें, और उनको भी इसका benefit मिल सके, ओके, तो यहाँ पर question number 3 का, काफी बच्चों ने जवाब भीज दिया है, निमन में कौन सा bank खाते का प्रकार नहीं ह बहुत अच्चा, आप चलें, अगले question पर, ठीक है, और question number 4 आपके सामने ये रहा, वहाँ क्या सब्द है, जो आम तवर पर, बेपेज पर रेखांकित पदरसित होता है, आप जब बेपेज पर देखते हैं कोई चीज, उस पर जो रेखांकित पदरसित होता है, वो सब्द पूछा गया, आप से क्या होता है, राहुल जी कहते, पीडियाफ नहीं देते हैं, टेलिग्राम पर थोड़ा, बीजी होने के कारण पीडियाफ बना नहीं पाया, sorry राहुल जी, बाट जितने भी class भी मैं, चलो, आज का, आज का, आज का पीडियाफ आपको मिल जाएगा, टिक, जिंदा मत करिए, अभी बना दूगा मैं और डाल दूगा, ओके, नो डेंसर, चलिए, कुछिन नमबर फूर का अभी वच्चों ने आपर आंसर भेजा है, अविने कुमार, कमा लगतर, अरुन, महेस, ललित बिंस, उमेश कुमार यादब, तो यहाँ पर जो आपका क कुछन नमबर 4 का option क्या होगा, option नमबर B हो जाएगा, सबना जी, option नमबर B होगा, गलत मत करना, गलत कर होगा कुछ बच्चे मोहमद अजीम, option नमबर क्या होगा, B होगा बहाई, गलत मत करो, यह question पूरा करना है, अभी निजी कहरे, रावल भाई, वीडियो देख लिया, वहाँ गुश्ट नमर 4 देखिए आप कहा रहा है समझ लेजे फिर गलत हुआ है वहाँ सब्द पूछा गया है क्या है जो आम दौर पर जनली जो बेपेज पर आपको एक रखांकित प्रदर्सित होता है जब भी आपको किसी बैप साइट पर अगर ठीक है कोई भी वर्ड होता है बपको लेजिजिए को आपको करेंग वह होता है तो यहां पर चलो पूछछा नंबर 5 पर करांब बिश्रम क्या है आप से पूछा गया है ने जी चलिए अब बताइए कुश्चन नमर फाइब का और सभी के सभी बच्चे इस जो क्लास हो रहा ना इसको पूरा कम्प्लीट करना यह आपके ट्रपल सी में तो काम आएगा यह आएगा वर जो बच्चे यूपी पी सी ये लिए फर अधर जो एक काम्प्रेटिफ जाम्स की त्यारी में लगे हैं उनके लिए भी बहुत काम आने वाला है कुश्चन ठीक है वविद्धा कुमारी गोड़ इबनिंग चलिए चलो ठीक है क्या होगा इसका राइट अंसर कुश्चन नमबर फाइब का विश्चन पूछा गया आपसे ठीक है बताए विश्चन क्या होगा तो काफी वच्चों ने यहाँ पर आंसर किया बट अलग अलग आंसर किया है तो यहाँ पर जो आपका right answer होगा option number क्या होगा C होगा C जो है वो बिलकुल अलग है बिसम है बाकि SMT, POP और IMAP यह सभी के सभी क्या है mail से सम्मन्दित protocol है mail तो यह और FTP जो है आपका file transfer protocol है जो कि सबसे अलग है तो इसलिए बिसम क्या हुआ option number C हुआ चलिए आप question number 6 पे चलते हैं चलो लाश्ट में भाई जरूर बताना इमानदारी से कि आपने कितने answer सही किये है तकि उसी हिसाब से आपके लिए हम आगे की तयारी करा पाएं क्योंकि exam भी आप नजदी का रहा है ठीक है तो इस हिसाब से मुझे भी थोड़ा idea आ जाए कि आपको किस तरी किसे पढ़ाना है क्या-क्या आपको समझाना है क्या आपने सीखा क्या नहीं सीखा ठीक है तो थोड़ा idea लग जाएगा अगर आप लोग अपना comment में answer बता देंगे कि आपने कितने question आज कर पाए है अगला question देखिए आप एक browser क्या है option पढ़िए और answer करिए चलो question number 6 का answer आगया अविने जी का option number D very good चलो बताइए जल्ली क्या होगा right answer इसका सभी बच्चों ने option number D भीज दिया है मुझे लगा है बट सोच लेना सोच लेना क्या रशाई होगा इसका answer ठीक है question number 6 का option number C होगा वे बेब पर website देखने में प्रियोग किया जाने वाला program है बेब पर अगर किसी website को देखना है उसके लिए जो प्रियोग किया जाता है प्रोग्राम उसे कहते हैं एक बेब ब्राउजर option number C हो जाएगा इसका right answer ठीक है सभी देखोगा क्योंकि आप इन्होंने बी में क्या दिया वेब साइट बताने का प्रोग्राम option number C आपका right answer होगा इस question का चलो आप चलेंगे next question पर question number 7 कुछ question आपको थोड़े लगेंगे कि सभी हो सकते हैं बट कुछ न को से doubt हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है हाँ विल्कुल देखो कभी-कभी होता यह है कि चार option में से आपको ऐसा लगेगा कि चारो option बिल्कुल सटीक हैं बट ऐसी condition में आपको यह दिखना है आप सभी लोग जल्दी से question number 7 का answer कर दिजिए तो 7 का भी बच्चों नहीं आप राइट आंसर किया तो यहां पर जो आपका कर दिए वाइस हाँ